हमने बात करी हुई है योनी के हेर्स के बारे में हमने बात की हुई है पैने से एरिया के आसपास बालों को कैसे साफ करते हैं लेकिन हम नहीं बात करी है है अनल हेर्स के बारे में मतलब आपकी अद आसपास के बाल हम सब के बहुते हैं और अगर आपको भी लगता है कि मुझे वहां के बालों को कैसे साफ करना है तो यह चानल की वीडियो तो इस वीडियो को पूरा नहीं तक देखेंगे हाइब डॉक्टर निहां मैता में सब्सक्राइब करना नहीं बूले मुझे पतार की वीडियो अन तक देखने वाले हैं तो चली हम बात करें थे हम सब के जो गुड़ा के आसपास हैं वहां चुटे-चुटे बाल होते हैं और यह बहुत बार अगर किसी को रिमिंग पसंद है या अनल लिंग्स पसंद है मतलब आनल पर किस करना सक करना या वहां औरल सेक्स करना वहां पर कॉम्लिकेशन डेफिनिटली अराउस होती है क्योंकि कोई कर रहा है उसके मुझ में बाल आ रहा है या मुझ से इंजॉइन नहीं कर रहा है क्योंकि जहां हेर्स होंगे वहां साफ सफाई का इशू डेफिनिटली रहने वाला है तो फिर कैसे इसे clean करना चाहिए question number 1 यह पूछा चाहता है कि मैं क्या मैं वहाँ पर कोई cream use कर सकता हूं usually वो area बहुत sensitive होते हैं तो वहाँ पर जो आप भी जो भी cream आप लगा के बैठ रहे हैं जैसे अपने penis area पर वो cream लगाई तो उसके पीछे अनल एरिया तक भी आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन उसका try test करना जरूरी है जैसे माली आप नहाने से पहले क्रीम लगाते हैं तो क्रीम अपने penis area के आसपास थोड़े से section में लगाई और अगर आपको लग रहा है कि बाल निकल रहे हैं मुझे जलन नहीं हो रही है तो आप डेफिनेटली आनल एरिया तक लेकर जा सकते हैं दूसरा जो मैं बिग नो कहूंगी वह सिजर्स को यूशल सबढ़ते हैं तो सिजर का इस्तेमाल कभी भी आनल एरिया के लिए नहीं करना है तीसरा option आता है कि मैं मैं वैक्स करा सकते हूं क्यों कि नीचे लोग वैक्स कराते हैं विच नॉट ऑप्शन पर आनल एर्स फोर्थ क्वेशन आता है कि मैं क्या मैं वहां पर मेभी कुछ आनल सेक्स बाट रेजर का भी बहुत सुझ समझ के यूज करना है क्योंकि आनल एरिया क्लिंग करने के लिए आपको दिखता नहीं है मतलब यू कैनोच सी कि कहां बाल है क्यों तरफ है तो आप क्या कर दकते हैं चौकडी के बैच सकते हैं में आप अपने वाश्यूं में ब कर सकते हैं और यह क्या करेगा आपको स्मूध अपैरंट इका साथ साथ अगर आप चाते हैं कि मुझे शेविंग करनी है या फिर मैं कैसे करूं तो आपका पार्टनर भी आपके लिए शेव कर सकता है जैसे आप अपनी वाइफ को आपने पार्टनर को बोल सकते हैं कि to be ashamed of हम सब कहीं न कहीं अपनी ग्रूमिंग का ध्यान रखते हैं सही तरीका क्या है वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है अगर आप चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करना नहीं बूले और ऐसी वीडियो के लिए आपको में सब बने रहना पड़ेगा कुछ और पूशना चाते हैं को यह जानकारी देना चाते हैं उन्हें कमें सेक्षिन में लिग भेजें और हमारे जो नए चानल सेंट बॉइस एंड गर्ल्स उनको डेफिनिटी सब्सक्राइब करें इंस्टेग्राम फीस्बूक पर करें डॉक्तर निहां ओपीशिव